हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोग का आपके अपने channel knowledgepointwithakhil में। तो जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि यूपी NHM STS और लैब टेक्नीशियन के लिए कटऑफ बताया जा चुका है, तो उसका वीडियो अगर नहीं देखा होगा तो जाकर देख लीजिएगा और उसका थोड़ा ओवरव्यू अभी दे देंगे। और जैसा कि हमने कमेंट बॉक्स में देखा था और काफ़ी जो सर्वे किया गया था उसके अकॉर्डिंग ये बताया गया, तो ज़्यादातर उम्मीद है कि जो कटऑफ बताया गया उसी के रेंज में रहने की उम्मीद है कटऑफ। और काफ़ी लोग अभी भी पूछ रहे हैं कि सर इतने नंबर पे है कि नहीं है, तो देखिए अगर एक दो नंबर इधर उधर है तो उसका कोई खा इतना दिक्कत नहीं होने वाला है, हो जाएगा। बस यही है कि कट ऑफ देखिए कितने पे जाता है, एग्जैक्ट कोई नहीं बचा, बता पाएगा। एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है कि इतना जा सकता है और आप ही लोगों के द्वारा जो डेटा दिया गया उसके अकॉर्डिंग बताया गया। और रही बात कि अभी काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कमेंट बॉक्स में कि सर रिजल्ट कब आएगा या भर्ती प्रक्रिया आगे कब तक बढ़ेगी, तो इसके बारे में देखिए सिंपली इतना ही कहना चाहेंगे कि जो ऐसे तो रिजल्ट तो है ये आपका अगर देखेंगे तो परमानेंट जॉब तो है नहीं, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है, तो और उस पर आपको कब तक आगे बढ़ाया जा सकता है वो गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करेगी, जब तक उनको आपकी ज़रूरत रहेगी तब तक किया जाएगा। और जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि STS का जो पोस्ट है ये जनरली आपको इसमें करना क्या है, तो अगर आप लोगों को पता होगा तो STS में आप लोग जो टीबी से रिलेटेड मरीज हैं उनके बारे में पूरी जानकारी इकट्ठा करनी होगी। आशा के माध्यम से उनका कैसा सारे लोगों को मेडिसिन टाइम से ले रहे हैं कि नहीं वो आपको देखना पड़ेगा, मतलब एक तरह सुपरवाइजरी करने का काम पूरा का पूरा आप लोग कराएगा, ठीक है। और यहीं पे आप लोग को बाइक भी मिलेगा, अगर गर्ल्स हैं तो उनको स्कूटी मिलेगा, जिससे कि वो अपने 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 एरिया में जाकर निरीक्षण कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो इनका काम रहा। और दूसरी बात, अगर आप लोग ने थोड़ा करंट अफेयर पढ़ा होगा तो आप लोग देखे होंगे कि 2025 तक टीबी मुक्त भारत का योजना बना हुआ है कि 2025 तक भारत से टीबी को मुक्त किया जाए। तो अगर ऐसा होता है, वैसे हो जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि एक रोगों से मुक्ति मिलेगी, बट इसमें एक थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट ये रहेगा कि जिनका STS में हो जाएगा तो अगर कल को अगर जब ये पूरा का पूरा टीबी वाला मुद्दा ख़त्म हो जाएगा कि टीबी मुक्त भारत हो जाएगा, तो इनका जॉब काफ़ी कुछ बचेगा नहीं, तो या तो हो सकता है कहीं और इनको लगा दिया जाए या तो इनको हटा दिया जाएगा। तो सिंपली इसीलिए तो इसको कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे लाया गया है कि परमानेंट ये जॉब नहीं है, तो इसलिए ये याद रखिएगा। और इसके लिए तो हम यही कहेंगे कि ये देखिए एक सेकेंडरी ऑप्शन के रूप में इसको चूज़ कीजिए, STS हो या लैब टेक्नीशियन हो, क्योंकि ये परमानेंट जॉब नहीं है। इसके साथ में तैयारी करते रहिए लेखपाल का और साथ में NTPC group D या फिर CBT 2 का जो एग्ज़ाम है उसके लिए। और हमने बताया भी है कि जल्द ही हम लोग उस पर एक अच्छे से वीडियो बनाएंगे, काफ़ी अच्छे अच्छे GS के लिए वीडियो और पूरा प्रैक्टिस भी सेट भी कराया जाएगा। जैसा कि STS में भी आप लोगों ने देखा होगा या लैब टेक्नीशियन में, इसमें भी कुछ कराया गया था, कुछ क्वेश्चन भी फंसा हुआ था, इतना पेपर लेंदी आने के बावजूद आप जाकर फिर भी प्रीवियस वीडियो पड़ा हुआ है देख सकते हैं। इसलिए चैनल से जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं, और अन्य लोगों तक भी शेयर करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े और मोटिवेशन लेवल भी बढ़े और आप लोग लाइक ज़रूर कर दिया कीजिएगा अगर आप लोग को पसंद आए एक्चुअल में वीडियो तब, ठीक है। तो रही बात उसका कि अगर आप लोग को अच्छे से पढ़ना है तो चैनल पर जुड़े रहिए, जल्द ही उसका क्लास शुरू होने वाला है, ठीक है। और रही बात कि रिजल्ट कब तक आ जाएगा, तो देखिए ज़्यादा उम्मीद तो यही है कि अप्रैल में आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा। अभी तक तो क्या है कि चल रहा है आपका क्वेश्चन जो आया हुआ है आंसर की, उस पर अगर आप लोगों को कोई कंप्लेन है तो आप लोग कर सकते हैं। और रही बात भर्ती प्रक्रिया कब होगी, तो सबसे पहले जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक भर्ती प्रक्रिया तो पूरी होगी नहीं। और आप लोगों को पता है कि हमने पिछले वीडियो में बता दिया है कि तीन गुने कैंडिडेट को लिया जाएगा वेटिंग लिस्ट में, ठीक है। और अगर देखा जाए कि रिजल्ट कब आएगा तो उसके लिए सिंपली हम एक ठो आपको आपको आज के पेपर का न्यूज़ ये दिखाते हैं, ठीक है। तो देखिए, भर्ती परीक्षा का परिणाम घोषित न होने के विरोध में प्रदर्शन। अब कहेंगे इसका इससे क्या लिंक है, तो अब थोड़ा पढ़ते हैं फिर आप अपने आप समझ में आ जाएगा। परीक्षा होने के एक साल बाद भी परिणाम घोषित न किए जाने से नाराज परीक्षार्थियों ने मंगलवार को एनएचएम कार्यालय, ठीक है, नेशनल हेल्थ मिशन, जिसने आपका एग्जाम कराया है, जिसके थ्रू आपका एग्जाम हुआ है, ठीक है, आप भी इसी विभाग में जाएंगे अगर एसटीएस या लैब टेक्नीशियन में होगा तो, ठीक है। एनएचएम कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया गया। एनएचएम ने community health officer, CHO, GNM, N NM, counsellor और अकाउंटेंट आदि के करीब चार हज़ार पदों के लिए बीते साल जनवरी फरवरी में भर्ती परीक्षा कराई थी। एक साल से ज़्यादा समय होने के बावजूद अब तक परिणाम घोषित नहीं किया गया। इससे नाराज परीक्षार्थियों ने हुसैनगंज स्थित दफ्तर में एनएचएम के दफ्तर के बाहर प्रदर्शन किया, जो कि लखनऊ में है। तो आप देख लीजिए कि किस तरीके से हो सकता है। तो ये इसके बस इसीलिए बोले हैं कि सिर्फ इसके चक्कर में ना रहिए, वैसे भी ये परमानेंट जॉब भी नहीं है, तो कोशिश करिए कि आप कोई परमानेंट जॉब हो जाए तो ज़्यादा सही है। अल्टीमेटली कोई आता है तो यही सोच के आता है कि उसको वो एक कम से कम लास्ट टाइम तक एक ऐसी जॉब मिल जाए कि गवर्नमेंट सेक्टर में है तो कम से कम लास्ट टाइम तक तो रहे। ये इसमें कहीं भी, भी हटाया जा सकता है। और देख ही रहे हैं साल भर से इन लोग का नहीं आया, तो ऐसा उम्मीद तो है कि अप्रैल में आ जाएगा रिजल्ट, बट अगर नहीं आया तो उसके लिए कोई कुछ कर नहीं सकता, क्योंकि जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि एक साल से इन लोग को झेलाया जा रहा है और सेम यही डिपार्टमेंट आपका भी है। इसीलिए कह रहे हैं कि तैयारी अच्छे से करते रहिए और उसको अच्छे से पढ़ते रहिए। जल्द ही इस चैनल पर भी आप लोग को अच्छे कंटेंट प्रोवाइड किए जाएंगे। आप लोग देखिएगा, पसंद आएगा तो लाइक भी कीजिएगा और लोगों को भी बताइएगा, ठीक है। और अगला बात रहेगी कट ऑफ के लिए, तो कट ऑफ के लिए देखिए जैसा कि हमने वीडियो अपना बनाया हुआ था इसके पहले कि S T S cut off के लिए यू आर के लिए हम लोग बताए थे छियालीस से अड़तालीस के बीच, O B C W S बताए थे कि जनरली अब आप कोई भी एग्जाम देख रहे होंगे तो अप्रॉक्स सेम ही रहता है, तो पैंतालीस से छियालीस बताए हैं। एस टी एस सी के लिए इकतालीस से तैंतालीस और एस टी के लिए सैंतीस से अड़तीस। ये जैसा कि कमेंट बॉक्स में भी अगर आप लोग पिछले वीडियो में जाकर देखेंगे तो वहाँ भी आपको आइडिया लग जाएगा कि ज़्यादातर कैंडिडेट जो हैं वो चालीस, पैंतालीस, छियालीस, अड़तालीस ऐसे ही नंबर बता रहे हैं, पचास, इक्यावन, बावन, यही तो वही रेंज रहने वाला है।
तो इसलिए ज़्यादा परेशान नहीं होइएगा। और वैसे भी आप लोग जान रहे हैं कि भले पोस्ट कम है, माइनस मार्किंग नहीं था, बट तीन गुना भी तो बुलाया जा रहा है, ये भी तो समझिए ना कि जितने पोस्ट है वेटिंग लिस्ट डाला जाएगा। और आप आप भी जान रहे हैं कि काफ़ी लोगों के पास डीएल पहले का नहीं है, काफ़ी कमेंट आते हैं उसके बेसिस पे बता रहे हैं। कुछ लोगों के पास टू मंथ का सर्टिफिकेट नहीं है, तो ये सब भी होना चाहिए। और लास्ट डेट एग्ज़ाम का जो फॉर्म भरा रहा था उसके लास्ट डेट के पहले का होना चाहिए, ये भी इसका पूरा का पूरा क्राइटेरिया था, ठीक है। इसके बाद लैब टेक्नीशियन के लिए हमने जो बताया है कि अट्ठावन से बासठ, और क्योंकि आप भी जान रहे हैं कि जो लैब टेक्नीशियन है स्पेसिफिक अपने सब्जेक्ट से ही जाए गए हैं, इसलिए इनका कटअप थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, एक दो नंबर का ऊपर नीचे हो सकता है, इतना बहुत ये नहीं कि नहीं अट्ठावन बोले तो यही जाएगा कोई, ये तो एक्सपेक्टेड कटअप है, तो आप मान लीजिएगा थोड़ा सा एक दो नंबर इधर उधर, ठीक। और O B C E W S के लिए छप्पन से अट्ठावन, एस सी के लिए बावन से चौवन, एस टी के लिए छियालीस से अड़तालीस। तो ये कटअप हमारे अकॉर्डिंग है, थोड़ा मोड़ा इसमें वेरिएशन हो सकता है, तो इसके लिए बहुत हार्ड एंड फास्ट कोई रूल नहीं है कि नहीं इतना ही रहेगा, इसके ऊपर नीचे नहीं जा सकता। तो इसलिए जो कमेंट में काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि सर इससे कम नहीं हो पाएगा क्या, तो परेशान ना हुए। और सबसे बड़ी बात कि देखिए ये परमानेंट जॉब नहीं है, इसलिए ज़्यादा इसके चक्कर में पड़िए भी ना, कहीं अच्छे जगह जाइए, भले इससे एक दो हज़ार कम ही सैलरी मिले, बट ये रहे कि परमानेंट रहे तो ज़्यादा सही रहेगा ना, ठीक। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अन्य लोगों अन्य लोगों तक शेयर करिए। धन्यवाद।